Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all good evening to everyone. शुभ संध्या सभी को मेरी तरफ से। मैं हूँ शालिनी, स्वागत करती हूँ हमारे चैनल shalniclasses में। कैसे हैं फ्रेंड्स? आशा करती हूँ आप बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, पढ़ रहे होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज की इस क्लास में आप लोगों की डिमांड पर बहुत बार आप लोगों ने कहा था कि आयु से रिलेटेड जो प्रश्न है मैम करवाइए, तो यहाँ पर मैंने एज से संबंधित प्रश्नों को लिया है। ये आज मैंने शुरू किया है, आपको इसमें क्वेश्चंस करवाऊंगी। एज से रिलेटेड सारे क्वेश्चन जितने भी हैं सब आयु से संबंधित होंगे, क्योंकि इसका एक प्रश्न हर बार देखने को है कि हर बार ये आ रहा है, तो शायद एक प्रश्न इस बार भी आ जाए तो आपसे कहीं गलती ना हो जाए, इसलिए यहाँ पर मैंने कहा था कि मैंने कहा है तो करवाऊंगी ज़रूर। तो आपके ये आज एज से रिलेटेड जो प्रश्न है वो करवाऊंगी। इसके बाद आप लोग अपने ओपिनियन बताइएगा, जैसा रहेगा मैं आप कहेंगे तो मैं और भी प्रश्न आपको इस पर रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं, मतलब ये एज से रिलेटेड वाले, वो भी आपको एग्जाम से पहले मैं डेली फिर करवा दूंगी। ठीक है फ्रेंड्स, आपका स्वागत है shalniclasses में। आपको यहाँ पर एक ही काम करना है, वो है कि जो भी आज पहली बार यहाँ पर आ रहा है और मैथ ही सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जब मैं आपके लिए इनको इंपॉर्टेंट वर्क कर रही हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिएगा। और एक बात बहुत ध्यान से रखना है कि अपने कमेंट बॉक्स में छोटा सा मेरे लिए फीडबैक भी देते जाइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी, इससे रिलेटेड और प्रश्न करने होंगे तो मैं आपको करवाऊंगी। और पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अब यहाँ पर एग्ज़ाम है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से एक एक प्रश्न को करेंगे, आराम से देखिएगा। देखिए पहले प्रश्न पढ़िए, थोड़ा सा खुद भी लगाने का प्रयास करिए। मैं आपको 2 मिनट का 1 मिनट का वक्त दूंगी ताकि आप भी सोचें कि कैसे करना है। प्रश्न पढ़िए, क्या स्क्रीन पर सबको दिख रहा है? मैं पढ़ रही हूँ पहला प्रश्न। सुरेश की उम्र किरण की उम्र की दोगुनी है। एक लड़का है सुरेश, एक लड़की है किरण। कह रहा है कि सुरेश की उम्र किरण की उम्र की दोगुनी है, यदि दोनों की उम्र का जो योग है वो 24 साल है तो सुरेश की उम्र कितनी होगी बताइए। आयु के संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं। प्रश्न में आपको जो सुरेश की उम्र है, उस लड़के की जो उम्र है, एज है, वो आपको बतानी है। आप इसको करेंगे कैसे? पहले आप प्रश्न को समझें। जब तक आप इसमें प्रश्न को नहीं समझेंगे, ये प्रश्न आप कर क्यों नहीं पाते पता है? क्योंकि आप प्रश्न ही नहीं समझ पाते। प्रश्न समझ लेंगे तो ये बहुत आसान है, बहुत आसानी से कर लेंगे। देखिए क्या कह रहा है, सुरेश एक लड़का है और एक लड़की उसकी बहन किरण है, जो भी होगा। सुरेश की उम्र, सुरेश की जो एज है किरण की उम्र की दोगुनी है। दो गुनी का मतलब है कि अगर किरण की उम्र 2 है तो सुरेश की उम्र 4 होगी। अगर किरण की उम्र 4 है तो सुरेश की उम्र 8 होगी, क्योंकि 4 का 2 गुना 8 होता है। समझ रहे हैं? अगर सुरेश की उम्र आप 6 कहोगे तो अगर आप किरण की उम्र 6 साल बताओगे तो सुरेश की उम्र किरण की 2 गुनी है, तो यानी कि सुरेश की उम्र 12 साल है। आप जितनी किरण की उम्र बताओगे उसका 2 गुना सुरेश की उम्र होगा। ये बात प्रश्न में कही जा रही, हम नहीं कह रहे, प्रश्न में कह रहा है कि किरण की उम्र का 2 गुना सुरेश है। लेकिन अगर दोनों की उम्र का हम योग करते हैं, दोनों की उम्र का हम अगर योग करते हैं तो उनका योग 24 साल आता है। दोनों की उम्र का जो योग है वो 24 साल आ रहा है। फिर भी पूछ रहा है कि सुरेश की वर्तमान उम्र बताइए कि सुरेश की उम्र क्या है। अब देखिए, पहले तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ कि सुरेश को यस के नाम से लिखेंगे, किरण को के के नाम से लिखेंगे, ठीक है। अब आइए सबसे पहले क्या करेंगे, आपको जितनी बात कही गई उतना ही वर्क करना है। कह रहा है कि किरण की उम्र का 2 गुना सुरेश का है, तो मैंने किरण की उम्र को 1 साल माना, 1 का 2 गुना 2 होता है, सुरेश की उम्र को मैंने 2 साल माना। कोई प्रॉब्लम? Any problem? No. हमने किरण की उम्र को 1 साल माना, सुरेश की उम्र को उसका 2 गुना माना। अब हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर बन जाएगा दोनों के बीच में रेशियो, इनकी जो उम्र का ये रेशियो दिया है इसका हम योग करते हैं, ठीक है। इनका यो रेशियो का योग करेंगे तो कितना आएगा, 3 आएगा। अब हमको पता है कि दोनों की उम्र का हमको जो योग दिया है वो 24 साल दिया हुआ है। अब आपको कुछ नहीं करना है, इनकी जो आपको उम्र का रेशियो बताया गया है, दोनों का जो आपने योग किया तो आपको जो 3 साल आया है इस 24 में ले जाके आपको 3 से भाग दे देना है। आप क्या करेंगे, 24 में 3 से भाग देंगे तो 8 साल आएगा। कितना आएगा, दोनों के उम्र का, दोनों के योग का यहाँ पर क्या निकला, 8 साल। अब आप क्या करेंगे, अब आपको सुरेश की उम्र को निकालना था, इस 8 को उठाएंगे और सुरेश की उम्र जो 2 बताई गई है, किरण की उम्र का 2 गुना, अतः आप लिखेंगे कॉपी में, आपको मतलब तो ऐसा लिख के सॉल्व कर दिया है, छोटा ही लिखा है, आप इसको बाकायदे पूरा सही से लिखेंगे तभी आपको नंबर मिलेगा, क्योंकि मैथ में स्टेप पार्किंग होती है, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो ये लिखेंगे अतः सुरेश की उम्र बराबर 2, क्योंकि रेशियो कितना था, 2 था। 2 कैसे था, क्योंकि किरण की उम्र 1 मानी है तो 1 का 2 गुना 2। अब आप क्या करेंगे, इस 2 में जो 8 आया है गुणा कर देंगे, 16 साल निकल जाएगा। सुरेश की उम्र कितनी निकली, 16 साल। कोई प्रॉब्लम, एनी प्रॉब्लम, एनीवन? होगी ही नहीं, बहुत आसान है, सिंपल है, बहुत आसानी से करेंगे, ठीक है। आइए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। ये देखिए दूसरा प्रश्न, अशोक तथा प्रदीप की आयु का अनुपात 4:3 है, ठीक है। 6 वर्ष बाद अशोक की आयु 26 वर्ष हो जाएगी। 6 साल बाद अशोक जो है 26 साल का हो जाएगा, 6 साल बाद। तो इस समय प्रदीप की वर्तमान आयु क्या है, मतलब अगर प्रदीप की अशोक जो है 6 साल बाद 26 साल का हो जाएगा, तो लेकिन अभी प्रदीप की वर्तमान आयु क्या है, क्योंकि दोनों की जो आयु का योग है वो 4:3 है। ध्यान से फिर पढ़िए, मैं फिर बोल रही हूँ, ये जो बच्चा प्रश्न पढ़ ले जाएगा वो आंसर कर ले जाएगा।
आप अशोक एक लड़का है जिसको हम ए के नाम से इंडिकेट करेंगे, प्रदीप को हम पी के नाम से, ठीक। अशोक तथा प्रदीप की उम्र का जो रेशियो है वो 4:3 है। ज़रा आप भी सॉल्व करिए अपनी कॉपी में। 6 वर्ष बाद, 6 साल बाद अशोक की उम्र 26 साल की हो जाती। तो प्रदीप की उम्र बताइए कि क्या होगा। कुछ नहीं करना, जैसे हमने ऊपर किया एकदम सेम हुआ इसमें भी करना है। देखिए हम लिखेंगे अशोक ए, प्रदीप पी। अशोक कितनी है, अशोक का और पी का रेशियो कितना है 4:3, हमने ऐसे ही लिख दिया। अब आपको बोल रहा है कि 6 साल बाद अशोक की जो उम्र है वो 6 साल बाद कितनी हो जाएगी, 26 साल हो जाएगी। अब आप यहाँ पे करोगे क्या, आपको पता है, आपको वर्तमान प्रदीप का प्रेजेंट का बताना है, लेकिन 6 साल बाद जब अशोक की 26 की होगी तो पहले तो ये बताओ कि अभी कितना अशोक कितना है। ये तो 6 साल बाद की बात पता है ना कि 6 साल बाद 26 साल का हो जाएगा, लेकिन अभी अशोक कितने साल का है इसको कैसे निकालोगे? तो इसको निकालने के लिए आप 26 में से 6 माइनस कर दोगे तो आ जाएगा कि 26 साल। कितना आएगा अशोक कितना है? अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आप लिखेंगे अशोक की वर्तमान आयु 20 साल है। कितनी है? 20। कैसे आया? हमने 26 में से 6 साल माइनस कर दिया, तो अभी अशोक कितने साल का है? 20 साल का। 6 साल बाद कितने साल का हो जाएगा? 26 साल का। तभी तो कहा गया कि 6 साल बाद 26 का हो जाएगा। अब आप क्या करो, अब आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, जो अशोक का रेशियो दिया गया था उस रेशियो में इस 20 में भाग दे देना। आप 20 में 4 से भाग करोगे तो 5 वर्ष आएगा। कितना आएगा? 5 वर्ष। अब आप करोगे क्या, इस 5 वर्ष को लेके आपकी प्रदीप की वर्तमान आयु बतानी थी। अब आपके प्रदीप का जो रेशियो दिया गया है उसी में आप ले जाके 5 से गुणा कर दोगे। आप लिखोगे अतः प्रदीप की आयु बराबर 5 गुणे 3 बराबर 15 साल, यानी कि अशोक 20 साल का है और प्रदीप 15 साल का है। समझ में आया? समझ में आया आप? बहुत आसान है, आपको कुछ ना कुछ उसमें दिया रहता है कि आपको ये आसानी से आप निकाल लेंगे। ऑब्जेक्टिव में आएगा तो आपको ऑब्जेक्टिव लिखा रहेगा 15 साल, 16 साल, 10 साल, तो आपको टिक करना होगा इस तरह सॉल्व करके। आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप सॉल्व करें पूरा बाकायदे लिखेंगे तभी सॉल्व करेंगे, लिखने से नंबर भी मिल जाएगा, आपका कार्य भी बढ़िया हो जाएगा। तो 2 प्रश्न मैंने आपको बताए, 4 नंबर के प्रश्न मैंने आपको बताए और बहुत आसानी से बताया। आगे चले, आइए आगे चलते हैं। चलिए फिर पढ़िए, फिर देखिए क्या दे रहा है। मैं यहाँ पर पढ़ रही हूँ क्वेश्चन 3, तीसरा प्रश्न है ये। देखिए आप लोग, मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूँ ताकि आपको पूरा दिखाई दे। हाँ अब सही है, चलिए पढ़िए। दिया है राम, राम को आर से, राम और श्याम, श्याम को यस से, ठीक। राम और श्याम की आयु का अनुपात 5:3 है। राम और श्याम की जो आयु है उसका जो रेशियो है वो 5:4 है, ठीक है, 5:4 है। तथा उनकी आयु का जो योग है वो 81 वर्ष है, 81 ईयर्स है। तो राम की आयु आपको बतानी है, जैसा इसके हमने ऊपर वाला की एकदम सेम वैसे ही है, मैंने इसीलिए ऊपर वाले को रिपीट नहीं किया, आपको दोहरा के फिर बता दे रही हूँ आगे ताकि आप देख लें। पहले प्रश्न समझिए, प्रश्न जो प्रश्न समझ लेगा वो कर लेगा।
प्रश्न को पहले समझो कि प्रश्न में कहा क्या जा रहा है। आप प्रश्न नहीं समझेंगे तो गलती करेंगे। इससे अच्छा है कि आप यहाँ पर ध्यान रखिए, प्रश्न को पढ़िए, फिर आप आसानी से कर ले जाएंगे। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है देखिए। चलिए फ्रेंड्स फिर सॉल्व करते हैं। सेम उसी तरीके से है, दोनों का जो रेशियो दिया है 5:4, दोनों का योग करेंगे तो आएगा 9। योग दोनों के आयु का जो अनुपात हमें बताया था वो 5:4 है और इनकी जो आयु का योग है वो 81 वर्ष है। इस 81 में लाके 9 से भाग कर देंगे, 9 9 81, 9 साल आ जाएगा। राम की आयु हमको बताई थी, राम का रेशियो कितना है 5 है, तो आप इस 9 में जाके 5 से गुणा कर देंगे तो राम की एज कितनी निकल जाएगी, 9 5 45 होता है, 45 साल। राम कितने साल का है, 45 साल का है। राम कितने साल का है, राम 45 साल का है। आ गया, आसान है, सिंपल है, बेसिक प्रश्न है। आप बस आपको एक बार समझने का खेल है, आप समझ गए तो आप कर ले जाएंगे, ध्यान रखिएगा। आगे चल लें, ओके लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। अब आपकी डिमांड पर प्रश्न हो रहा है तो मेरी भी तो डिमांड पूरी की जाए, क्यों, लाइक तो बनता है ना। चलिए आइए देखते हैं फोर्थ। फोर्थ क्या कह रहा है, पढ़ते हैं। महेश एक बॉय है और सुरेश एक बॉय है। महेश को यम से, सुरेश को यस से। महेश और सुरेश की जो वर्तमान आयु का रेशियो है, वर्तमान आयु की बात हो रही है तो 2:3 है तथा इनकी आयु का जो योग है वो 15 साल है। महेश की आयु 5 वर्ष के, मतलब 5 वर्ष क्या होगी, 5 वर्ष के बाद क्या होगी, यही प्रश्न ध्यान से है, ध्यान रखना। एक लड़का है महेश और सुरेश, इनकी जो वर्तमान आयु का रेशियो दिया है वो 2:3 दिया हुआ है और दोनों का जो योग है वो 15 साल है। पूछ रहा है आपसे कि महेश की आयु 5 साल बाद क्या होगी, तब आपको पहले तो वर्तमान आयु बतानी होगी, फिर आप 5 साल वाली बात बता सकते हैं। अभी तक आपसे वर्तमान पूछ रहा था, अब आपसे वर्तमान तो के साथ आपको ये पूछ रहा है कि 5 साल बाद क्या होगी, तब आपको कैसे करना है। तो सेम उसी तरीके से करना, बस थोड़ा सा इसमें एक अलग तरीका है, वो देखो कैसे। दोनों को रेशियो कितना दिया था, 2:3, तो हम इसको दोनों का योग करेंगे तो 5 आएगा, 5 वर्ष आएगा। अब आप क्या करोगे, योग कितना दिया है, 15 वर्ष दिया है, बेरोग योग कितना दिया है, 15 वर्ष दिया हुआ। देखिए फ्रेंड्स क्या करना है यहाँ पर, महेश का यम और इनका दो है, क्या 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 नाम था इनका, सुरेश नाम था ना, देखते हैं क्या नाम है, हाँ सुरेश। महेश और सुरेश के दोनों का आप योग कर दो तो 5 साल आएगा, ठीक। अब इनकी आयु का जो योग आपके प्रश्न में दिया है वो 15 साल दिया है। अब इस 5 साल में लेके 15 में भाग कर दो, तो 5 से काटोगे तो 5 3 15 में कट जाएगा, यहाँ पर 3 आ जाएगा, ठीक है। कितना आया, 3 साल आ गया। अब आपको महेश की वर्तमान आयु पहले आप निकालो, तभी आप बता पाओगे कि वो 5 साल बाद कितने साल का होगा। वर्तमान आपको नहीं पता होगा तो 5 साल आप बता सकते हैं क्या किसी का, बिल्कुल नहीं बता पाएंगे ना। तो आपको इसको क्या करना होगा, पहले प्रश्न को समझना होगा, तभी आप इस चीज़ को कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए महेश की वर्तमान आयु कितनी निकलेगी कैसे, तो महेश का जो रेशियो दिया था क्या दिया था, महेश का जो रेशियो दिया था वो 2:3, 3 सुरेश का है, 2 महेश का है, तो ये योग में कितना आया, 3 साल आया। इस 3 में इस 2 को गुणा कर दो तो आप 2 3 6 करोगे, यानी कि महेश की जो वर्तमान की आयु है, महेश अभी कितने साल का, महेश एक लड़का है, बच्चा है जो कि 6 साल का है। कितने साल का है, 6 साल का है। अब आपसे पूछ रहा था, प्रश्न में आपको क्या बोला गया है, जो प्रश्न बोला गया वही फाइंड करो। कह रहा है कि 5 साल बाद महेश कितने का होगा, यही बात आपसे पूछी जा रही है ना। अब आपको यहाँ पर बहुत ही केयरफुली ध्यान रखना होगा। आप लिखेंगे अतः महेश की जो एज है वो 5 साल बाद कितनी होगी, अभी कितनी है, 6 साल। तो आप 5 साल बाद निकालने के लिए क्या करेंगे, आपको ऐड करना होगा, ये नहीं गुणा कर दीजिएगा। 6 साल का बच्चा 5 साल बाद 30 नहीं 6 5 30, 30 साल का नहीं हो जाएगा। सोचिएगा, समझिएगा, तब करिएगा, क्योंकि इसके पहले जितना भी आपको पता है उसमें गुणा करना था। ये मत सोचिए कि आप इसको भी गुणा कर देंगे, गलती आप कर देंगे क्योंकि हूबहू देखने के चक्कर में। जब एक लड़का इस समय 6 साल का है तो 5 साल बाद कितने साल का, 11 साल का, जाहिर सी बात है। इस 6 में आपको जो ये 5 साल आपका पूछा गया था उसमें आप ऐड कर दो। तो लेकिन आप ये बात तभी बता पाओगे जब आप उसकी वर्तमान निकालोगे। और वर्तमान कैसे निकालनी है ये सारे प्रश्नों मैंने आपको दिखा दिया। तो वर्तमान सही निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप वर्तमान निकाल जाएंगे तो बाकी आप यूं ही कर ले जाएंगे। तो हो गया सॉल्व। आगे बढ़े, आगे चलिए फिर चलते हैं। इतना इजी है, बहुत आसान है, और भी करवा देंगे हम आपको, ठीक है। अब आइए देखते हैं आज का ये पांचवा क्वेश्चन। 4 हमने कर लिया, अरे वाह क्या बात है, हमने तो 4 क्वेश्चन अच्छे कर लिए। चलिए अब आइए मैं आपको यहाँ पर पांचवा दिखाती हूँ, क्योंकि बहुत टफ सेक्शन नहीं है, छोटे छोटे जी हैं, बस ध्यान से हमें देखना है, समझना है, ताकि आप इसको आसानी से कर लेना है। और कोई प्रॉब्लम हो तो फिर आप शेयर करिए, हम बताएंगे आपको। आगे आइए, पांचवा प्रश्न पढ़िए क्या है, 2 बार पढ़ना है ध्यान से तभी आ जाएगा, बहुत आसान है। राजू आर से, सोहन यस से। राजू और सोहन की वर्तमान आयु का जो योग है वो 40 साल है। राजू और सोहन की जो वर्तमान समय चल रहा है, इनकी जो एज है उसका जो योग है वो 40 साल है। यदि इनकी आयु का जो रेशियो है वो 5:3 है, अगर इनकी जो आयु का रेशियो है उसको हम 5:3 कर देते हैं तो सोहन की आयु 5 वर्ष पूर्व क्या थी। दोनों प्रश्न में क्या अंतर है पता है आपको? ऊपर का जो प्रश्न ये वाला मैंने दिखाया, ये वाला, इसमें आपने देखा कि इसमें 5 वर्ष बाद की बात पूछ रहा है। बात कौन सी पूछ रहा है, 5 साल बाद क्या होगी, 5 साल बाद क्या थी, या 5 साल के बाद की बात आपसे यहाँ पे पूछी जा रही है। लेकिन अभी आप जो प्रश्न यहाँ पर करने जा रहे हो उसमें आपको क्या पूछ रहा है कि 5 साल पहले क्या थी। तो कुल मिलाकर हमें एक बात ये समझ में आ रही है कि जब कभी भी हमको किसी व्यक्ति की वर्तमान आयु निकालने को बोले या हमको किसी की पूर्व आयु निकालने को बोले, हमें वर्तमान आयु पता होगी तभी हम उस प्रश्न का सॉल्यूशन सही तरीके से निकाल पाएंगे। अगर हमने वर्तमान आयु को निकालने में जो प्रेजेंट डेट है वो निकालने में उसकी गलत कर दी तो हम हमेशा चाहे बाद का पूछे तो भी हम गलत करेंगे, चाहे पहले का पूछे हम तब भी डेफिनेटली उस प्रश्न को गलत करेंगे। इसीलिए आप ऐसे प्रश्नों में थोड़ा सा प्रश्न को 3-4 बार गौर से पढ़िएगा तब सॉल्व करिएगा। अब आइए देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले उसी तरीके से राजू को या आर से, सोहन को यस से, दोनों का रेशियो कितना दिया है, राजू का 5 दिया है और सोहन का हमको 3 दिया है, तो यानी कि 5:3, दोनों को आप जोड़ दोगे तो कितना आएगा, 8 आएगा। अब इस 8 में क्या करोगे कि राजू और सोहन की जो आयु थी उसका जो योग दिया गया था, यानी कि उम्र का जो योग राजू और सोहन का दिया गया है वो 40 साल दिया गया था। अब इस 40 साल में इस 8 से आप भाग कर दोगे तो क्या निकलेगा, 5 वर्ष निकलेगा। क्या निकलेगा, 5 वर्ष। अब आप क्या करेंगे, सोहन की वर्तमान आयु बताएंगे। तो सोहन की वर्तमान आयु कैसे बताएंगे कि सोहन की वर्तमान आयु 3 साल, मतलब जो रेशियो दिया है वो 3 दिया है, 3 वर्ष दिया है। अब आप करेंगे कैसे, रेशियो 3 दिया है ना, अब आप क्या करो, जो ये 5 आया है इस 5 का ले जाके 3 में गुणा कर दो, तो आप निकालोगे तो 15 साल आ जाएगा। यानी कि सोहन जो लड़का है वो समय अभी तत्काल के समय में वो 15 साल का है। कितने साल का है वो, 15 साल का। अभी जो सोहन लड़का है वो 15 साल का है। आपको किसका निकालने को कहा है प्रश्न में, ये भी देख लेते हैं। तो आपको यहाँ पर कह रहा है कि सोहन की आयु 5 वर्ष पूर्व क्या थी, सोहन का ही निकालना है। तो फ्रेंड्स आप जाहिर सी बात है कि आप जब देख लिए कि अभी तत्काल के समय कोई लड़का है सोहन, जब वो 15 साल का है तो जाहिर सी बात है कि 5 साल पहले क्या होगा, 15 में आप 5 माइनस कर दो तो 10 साल निकल के आया कि नहीं आया। तो ये आपका सोल्यूशन हो गया ओवर। मैंने आपको सारे प्रश्न आज 5 ही प्रश्न मैंने लिए थे और 5 प्रश्न मैंने करवाए। चलिए फ्रेंड्स फिर आज की क्लास यहीं पर करते हैं ओवर। मैंने इसका आपको आंसर दिखा दिया। आज मैंने सिर्फ 5 प्रश्न लिया था कि पहले आप लोग ऐसे प्रश्न को 5 प्रश्न ऐसे हैं सॉल्व करिए जो आयु से संबंधित है। अब आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आपको ये प्रश्न कैसे लगे, क्या इससे संबंधित आपको मैं 5 5 6 6 सेट का प्रश्न और तैयार करवाऊं या ना करवाऊं, या इतना इनफ है आप कर लेंगे। आप जैसी ओपिनियन मुझे बताएंगे मैं आपके साथ मतलब आपको लिए वैसे ही वीडियो को अवेलेबल करने का प्रयास करूँगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि यहाँ तक कंप्लीट है, आप कर ले जाएंगे। जैसा भी होगा आप बताइएगा। अगर अभी तक आपने वीडियो को नहीं लाइक किया फटाफट लाइक कर दो सभी लोग, और कमेंट बॉक्स में बताना कि क्लास कैसी रही। हम आपके लिए नए प्रश्न और ले आएंगे, इससे संबंधित और करवा देंगे। मिलते हैं नए क्लास में, तब तक के लिए take care, thanks for watching to everyone. Math बहुत इंपॉर्टेंट है, थोरली पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, आपका काम हो जाएगा। Bye bye.